नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir के चैनल पे आपका एक बार फिर स्वागत है। बिहार शिक्षक भर्ती 3.0 में टीजीटी प्लस पीजीटी इतिहास Practice set 60 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इससे पिछला Practice set देखना चाहते हैं एक से उनसठ तक, तो उसका प्लेलिस्ट बना हुआ है बीपीएससी एग्जाम के नाम से। इस प्लेलिस्ट में जाकर पिछले उनसठ Practice set भी आप लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं। इसके अलावा प्रीवियस ईयर्स के जितने भी पेपर हुए हैं tgt pgt इतिहास के, उसका भी ऑफिशियल आंसर की का वीडियो अपलोड कर दिया गया है। इसके अलावा इतिहास के अलावा अन्य सब्जेक्ट भी आप चेक कर सकते हैं, जैसे भूगोल है, राजनीतिक विज्ञान है और आपका जो है गृह विज्ञान है, समाजशास्त्र, उसका भी वीडियो अपलोड कर दिया गया। तो आप लोग देखना चाहें तो जाकर देख सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो प्रारंभ करते हैं और लेते हैं यहाँ पर पहला क्वेश्चन। यहाँ पर दिया है, बौद्ध धर्म में भिक्षुणी बनने वाली प्रथम महिला थी महाप्रजापति गौतमी, संघमित्रा, सुजाता या धम्मानंद भिक्षुणी। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट वाला ऑप्शन सही है, महाप्रजापति गौतमी। तो गौतम बुद्ध की ये मौसी थी, पालनकर्ता कह सकते हैं। गौतमी, महाप्रजापति गौतमी पहली महिला थी जो बौद्ध धर्म की भिक्षुणी बनी थी। दूसरे नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल आंध्र प्रदेश के बेंगी में स्थित नहीं है? दिया है जगयापेट्टा, चौखंडी, अमरावती, नागार्जुन कोंडा। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका चौखंडी जो है आंध्र प्रदेश में स्थित नहीं है। तो चौखंडी कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका सारनाथ स्तूप में, चौखंडी में ये सारनाथ, सारनाथ में, वाराणसी में, वाराणसी या आपका उत्तर प्रदेश अगर राज्य पूछेगा तो। इसके अलावा ये तीनों जो है आपका आंध्र प्रदेश में स्थित है। तीसरे नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, बौद्ध काल का सबसे पुराना स्तूप कौन सा है? धम्मेक, महाबोधि स्तूप या सांची स्तूप या केसरिया। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, सांची स्तूप। तो बौद्ध काल का सबसे पुराना स्तूप पूछेगा तो सांची स्तूप है। कहाँ पर है ये? मध्य प्रदेश, याद रखिएगा किस राज्य में? मध्य प्रदेश में है ये। बेतवा नदी के पश्चिम एक ऊंचा पठारी है, वहाँ क्षेत्र पर स्थित है। और इसको उन्नीस सौ नवासी में जो है यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में भी शामिल कर लिया गया है। चौथे नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, बुद्ध ने एक पीपल के पेड़ के नीचे कई दिनों तक तपस्या की जहां उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। तो यहाँ पर देखिए दिया है सारनाथ, बोध गया, कुशीनगर, उज्जैन। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका बी, बोध गया में। तो बोध गया कहाँ पर है याद रखिएगा, तो ये आपका बिहार राज्य में है। पांचवा नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, संघ में रहने वाले बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाए गए नियम या नाटक के ग्रंथ में मिलते हैं? सुत्त पिटक, अभिधम्म पिटक, मिलिंद पहन या विनय पिटक। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका डी, विनय पिटक में। तो संघ के नियम जो बताए गए हैं बौद्ध भिक्षु के लिए, वो विनय पिटक नामक ग्रंथ में इसका उल्लेख किया गया है। तो विनय पिटक यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका। इसके बाद छठे नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। छठा नंबर देखिएगा, कहा जाता है कि प्रथम बौद्ध परिषद को द्वारा संरक्षण प्रदान किया गया। तो किसके द्वारा संरक्षण प्रदान किया गया था प्रथम बौद्ध परिषद को? दिया है पोरस, अशोक, अजातशत्रु, चंद्रगुप्त मौर्य। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट अजातशत्रु। तो अजातशत्रु के ही शासनकाल में अगर देखा जाए तो राजगृह में प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था। कब अगर पूछेगा तो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व याद रखिएगा। और इसके अध्यक्ष कौन थे? महाकश्यप। और शासनकाल किसका था? अजातशत्रु का। सातवें नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। अपने महापरिनिर्वाण से पहले बुद्ध ने अंतिम उपदेश संगीति शताब्दी कहाँ दिया था? वैशाली में, कुशीनगर, लुम्बिनी या सारनाथ में। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका ए, वैशाली में। यानी गौतम बुद्ध मरने से पहले जो अंतिम उपदेश संगति कहाँ दिए थे? तो वैशाली में दिए थे। यहाँ पर फर्स्ट वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, वैशाली में। आठवें नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। गौतम बुद्ध की मृत्यु के तत्काल बाद किस बौद्ध परिषद को आयोजित किया गया था? चौथी, तीसरी, दूसरी या पहली? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका डी, पहली। पहली बताएं, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था अजातशत्रु के शासनकाल में, राजगिरी में महाकश्यप इसके अध्यक्ष थे। नौवें नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। तीसरी बौद्ध संगीति किस शहर में आयोजित की गई थी? तीसरी बौद्ध संगीति जो है किस शहर में आयोजित की गई थी? तक्षशिला, रंगून, पाटलिपुत्र या श्रावस्ती। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, पाटलिपुत्र में। पाटलिपुत्र बिहार राज्य में पड़ता है, उसकी राजधानी भी है पटना नाम से इस समय वर्तमान में जानी जाती है। तो यहाँ पर जो है अशोक के अगर पूछेगा तीसरी बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में हुई, तो अशोक के कब हुई? तो दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में हुआ था। कब हुआ था? दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में। और मोगलीपुत्र से जो है इसके अध्यक्ष थे, और कहाँ पर? पाटलिपुत्र। क्वेश्चन नंबर दस पर आते हैं। दसवां नंबर क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पर दिया है कि बौद्ध धर्म के अधिकांश ग्रंथ, बौद्ध धर्म के अधिकांश ग्रंथ किस भाषा में लिखे गए हैं? संस्कृत, मागधी, प्राकृत या पाली। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका डी, पाली भाषा में। तो अधिकांश ग्रंथ किस भाषा में लिखे गए हैं? तो पाली भाषा में लिखे गया है।
ग्यारह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, बौद्ध धर्म महायान और हीनयान में किस शासक के शासनकाल के दौरान विभाजित हुआ था? कनिष्क, चंद्रगुप्त द्वितीय, अशोक या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका ए, कनिष्क के शासनकाल में। तो कनिष्क के शासनकाल में कुंडलवन में चौथी बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था और उसी समय जो है बौद्ध धर्म दो भागों में हीनयान और महायान में बट गया था। बारह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। बारह नंबर देखिएगा, यहाँ पर दिया है स्तूप शब्द, स्तूप शब्द गौतम बुद्ध के जीवन की निम्नलिखित किस घटना से संबंधित है? यहाँ पर दिया है मृत्यु, प्रथम उपदेश, जन्म या गृह त्याग। इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट यहाँ पर मृत्यु से। तेरह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, त्रिपिटक धर्म ग्रंथ का संबंध किस धर्म से है? हिंदू, जैन, पारसी या बौद्ध? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका डी, बौद्ध धर्म से है। चौदह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, गौतम बुद्ध के उपदेश मुख्य रूप से कहाँ पाए जाते हैं? गौतम बुद्ध के उपदेश जो है मुख्य रूप से कहाँ पाए जाते हैं? अभिधम्म पिटक, सुत्त पिटक, विनय पिटक या तीस राणा। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका कहाँ पाए जाते हैं ये पूछ रहा है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वह है आपका बी, सुत्त पिटक में। बुद्ध के प्रमुख उपदेश किसमें मिलता है? सुत्त पिटक में। पंद्रह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिएगा, कश्मीर के शासनकाल के दौरान निम्नलिखित में से किस स्थान को चौथे बौद्ध परिषद के स्थल के रूप में चुना गया था? कनिष्क के, कनिष्क के शासनकाल के दौरान दिया है तक्षशिला, वैशाली, पाटलिपुत्र, कश्मीर। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका डी, कश्मीर को चुना गया था। कनिष्क के शासनकाल के दौरान जो है किस स्थान पर चौथे बौद्ध परिषद के स्थल के लिए चुना गया था? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका डी, कश्मीर को। सोलह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, भारत के किस बौद्ध स्थल पर गौतम बुद्ध ने सबसे पहले धर्म का प्रचार किया था? बोध गया, बराबर गुफाएं, कुशीनगर या सारनाथ। इसका जो राइट आंसर होगा वह है डी, सारनाथ में। सत्रह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, पश्चिमी हिमालय में बौद्ध शिक्षा का सबसे बड़ा केंद्र की गोम्पा राज्य संघ राज्य क्षेत्र में स्थित है? उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर या पंजाब या जम्मू कश्मीर। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वह बी सही है आपका, हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में।
अठारह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। अठारह नंबर देखिएगा, एक ब्राह्मणीय नर्तक के रूप में हिंदी हिंदू भगवान शिव का चित्रण है जो तांडव जो तांडवम नामक अपने दिव्य नृत्य का प्रदर्शन करते हैं। मुरुगन, नटराज, विष्णु या वेंकटेश्वर। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका बी, नटराज। उन्नीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। त्रिमूर्तियों में सृष्टिकर्ता देवता होने के बाद भी आजकल किस देवता की पूजा बहुत कम की जाती है? दिया है सूर्य, ब्रह्मा, चंद्र या वायु। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका बी, ब्रह्मा की। उन्नीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। प्रारंभिक भक्ति आंदोलनों में से एक नयनारों के नेतृत्व में हुआ, वे भक्त थे शिव, विष्णु, सूर्य या ब्रह्मा। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका ये शिव थे। कौन थे? शिव। इक्कीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। पशुपति संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? लकुलिश, वसव, अभिनव या मत्स्येंद्र नाथ। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा पशुपति के तो लकुलिश, ए वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, लकुलिश। बाईस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। निम्नलिखित में से कौन चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु के बाद मौर्य साम्राज्य के सिंहासन पर बैठा? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका बी, बिंदुसार था। कौन बैठा था? बिंदुसार। तेईस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। अंतिम मौर्य सम्राट की हत्या के लिए कौन जिम्मेदार है? सिमुक, पुष्यमित्र शुंग, वासुदेव कर्ण या कनिष्क? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका बी, पुष्यमित्र शुंग। ये अंतिम शासक बृहद्रथ का सेनापति था पुष्यमित्र, मुख्य सेनापति कह सकते हैं, और इसकी हत्या कर जो है शुंग वंश की स्थापना भी किया था पुष्यमित्र सिंह। चौबीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। मौर्य सेना के प्रशासनिक कार्यों की जिम्मेदारी कितने सदस्यों को सौंपी गई थी? कितने सदस्यों को सौंपी गई थी? बीस, पच्चीस, तीस और पैंतीस। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, तीस। पच्चीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। भारतीय समाज को सात वर्गों में किसने वर्गीकृत किया? मेगस्थनीज, आर्यन या एस्ट्रोव प्लिनी? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका ए, मेगस्थनीज ने। तो सात वर्गों में मेगस्थनीज ने जो है वर्गीकृत किया था। और सात कौन है याद रख लीजिएगा, दार्शनिक, कृषक, पशुपालक, कारीगर, योद्धा, निरीक्षक, सभासद, ये सात थे वर्ग। छब्बीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं और अंतिम क्वेश्चन है आज के लिए। अशोक के अभिलेखों के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा मगध साम्राज्य में एक प्रांतीय केंद्र नहीं था? तोसली, उज्जैनी, इंद्रप्रस्थ या तक्षशिला? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, इंद्रप्रस्थ केंद्र जो है नहीं था। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक कर अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।